नमस्कार दोस्तों, वेलकम है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो आज की इस वीडियो में हम industrial management and entrepreneurship development के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, जो कि अभी मार्च 2022 में आपके प्रीवियस सेमेस्टर एग्जाम हुआ था, उसी के क्वेश्चंस पेपर को आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि किस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि यहाँ से आपको ये एक अंदाज़ा मिल जाएगा कि आपका जो है पेपर पैटर्न किस तरह का होता है और कहां-कहां से क्वेश्चंस आपके सेमेस्टर एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। तो क्वेश्चंस पेपर आपके लिए हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में अवेलेबल है, तो लैंग्वेज की कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। दोनों लैंग्वेज को हम एक साथ यहाँ पर सौ देखते हुए चलेंगे। तो आइए सबसे पहले हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में देखिए आपको जो है प्रत्येक क्वेश्चन के तीन पार्ट होते हैं। तीन पार्ट में किन्हीं दो को आपको सॉल्व करना होता है और प्रत्येक क्वेश्चन आपका एक पाँच नंबर का पूछा जाता है। तो यहाँ पर पहले नंबर पर आपसे क्वेश्चन पूछा गया था कि उद्यमिता को परिभाषित करिए, इसकी आवश्यकता क्यों पड़ती है। नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन पूछा गया था उत्पादन चयन में कौन-कौन सी सावधानियां बरतनी चाहिए। और नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन पूछा गया था कि प्रारंभिक परियोजना प्रतिवेदन कैसे तैयार किया जाता है, इसकी आवश्यकता पर परीक्षण करिए। तो ये आपसे क्वेश्चंस पूछा गया था। इसी का हम इंग्लिश वर्जन भी देख लेते हैं, क्योंकि देखिए आपको क्वेश्चंस पेपर मिले तो हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में ज़रूर पढ़िएगा, काफ़ी हेल्प मिलेगी आपको क्वेश्चंस को यहाँ पर सॉल्व करने में। तो जैसा कि पहला आपका क्वेश्चन पूछा गया था डिफाइन एंटरप्रेन्योरशिप, एंटरप्रेन्योरशिप क्या है, इसकी आवश्यकता क्यों होती है, उसके बारे में पूछा गया। नेक्स्ट आपसे पूछा गया what are the necessary condition which should be kept in mind in product selection. Next आपसे क्वेश्चन पूछा गया how is preliminary project report prepared, examine its rationales. तो ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया था। अब सेकंड क्वेश्चन पे चलते हैं। इसमें भी आपको तीन में से कोई दो क्वेश्चन सॉल्व करने थे। तो पहला आपसे क्वेश्चन पूछा गया था write the merits and limitations of the partnership firm. Next आपसे क्वेश्चन पूछा गया था discuss those factor which affecting the identification of the of business opportunities. And next आपसे क्वेश्चन पूछा गया था project report provides a basis for the establishment of an enterprise, explain the statement. इसी का हम हिंदी वर्जन भी देख लेते हैं। तो सेकंड नंबर पे आपसे क्वेश्चन पूछे गए थे कि पहला क्वेश्चन आपसे था कि एक साझेदारी फर्म के गुण तथा सीमाओं के बारे में लिखिए। नेक्स्ट आपसे पूछा गया था उन कारकों की परिवेच-, विवेचना करिए जो व्यावसायिक अवसरों के अभिज्ञान को प्रभावित करते हैं। एंड अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि परिवे-, परियोजना प्रतिवेदन एक उद्यम की स्थापना के लिए आधार प्रदान करती है, इस कथन का एक्सप्लेनेशन करिए यानी कि व्याख्या करिए। नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन तीसरे नंबर पे पूछा गया था कि वर्तमान युग में प्रबंध के महत्व का वर्णन करिए। नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन पूछा गया था एक सफल नेता के गुणों की व्याख्या करिए। और अगला आपसे क्वेश्चन पूछा गया था कि मानव संसाधन प्रबंधन क्या है, इसके उद्देश्यों को निरूपित करिए। अब इसी का जो है इंग्लिश वर्जन देख लेते हैं। तो तीसरे नंबर पर आपसे क्वेश्चन पूछा गया था describe the importance of management in the present era. Next आपसे क्वेश्चन पूछा गया था explain the qualities of a successful leader. And next आपसे क्वेश्चन पूछा गया था what is human resource management, elucidate its objective. तो ये आपसे क्वेश्चंस पूछा गया था। अब नेक्स्ट फोर्थ नंबर पे देख लेते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था explain the meaning and method of sales promotion. Next आपसे क्वेश्चन पूछा गया था define value and discuss its important for the management of a modern organisation. And next आपसे क्वेश्चन पूछा गया था write a detailed note on TQM यानी टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट क्या होता है, इसका हिंदी में भी एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। देखिए चार नंबर में आपका पहला क्वेश्चन पूछा गया था कि विक्रय संवर्धन के अर्थ एवं विधियों को स्पष्ट करिए। नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन पूछा गया था मान यानी कि मूल्य को परिभाषित करिए एवं आधुनिक संगठन के प्रबंधन के लिए इसके महत्व की विवेचना करिए। और लास्ट आपसे क्वेश्चन पूछा था गया था समग्र गुण यानी कि किस्म प्रबंधन पर एक विस्तृत आपको उस पर टिप्पणी लिखनी थी। तो ये आपसे क्वेश्चन पूछे गए थे। आप पाँचवें नंबर पे चलते हैं। तो पाँचवें नंबर पे आपसे क्वेश्चन पूछा गया था नियंत्रण का महत्व यानी कि कंट्रोलिंग के बारे में आपसे पूछा था। नेक्स्ट आपसे पूछा था स्व अभिप्रेरण की उपयोगिता क्या है। नेक्स्ट आपसे पूछा था सामग्री प्रबंधन के उद्देश्य। और नेक्स्ट आपका क्वेश्चन था मानवीय मूल्यों की आवश्यकता। नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन पूछा था वित्तीय प्रबंधन की अवधारणा। और लास्ट आपसे क्वेश्चन पूछा था रचना यानी कि कॉपीराइट क्या है इसके बारे में। अब इसी का हम देखिए इंग्लिश में भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर आपसे पूछा गया था सिग्निफिकेंस ऑफ कंट्रोलिंग क्या होता है, you, you, utility of self motivation क्या होता है, ऑब्जेक्टिव ऑफ मटेरियल मैनेजमेंट क्या होता है, नीड ऑफ ह्यूमन वैल्यूज़ क्या है, concept of financial management and copyright. तो ये आपसे इतने क्वेश्चंस यहाँ से पूछे गए थे आपके प्रीवियस जो सेमेस्टर एग्जाम का जो हुआ था उसमें। देखिए इस क्वेश्चन पेपर को देखते हुए कौन-कौन से टॉपिक इंपॉर्टेंट है आपके आगामी सेमेस्टर एग्जाम के लिए। एक तो आपका टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
और नेक्स्ट आपका है नीड ऑफ ह्यूमन वैल्यू, ये भी बहुत पूछा जाता है। उसके बाद आपका सिग्निफिकेंस ऑफ कंट्रोलिंग, ये भी आपका इम्पॉर्टेंट है। Explain the meaning of the method of sales promotion, ये भी आपका काफ़ी इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें एक सक्सेसफुल लीडर में कौन-कौन से क्वालिटीज़ होनी चाहिए, ये भी इम्पॉर्टेंट है। और आपकी प्रेजेंट ईरा आप समझ ही रहे हैं कि बिजनेस मैनेज का कितना इम्पोर्टेंस है, तो इस क्वेश्चंस को भी आप अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। बाकी जो है इसका जैसे इंटरप्रेन्योरशिप क्या है, इसके डेफ-, इसको डिफाइन कैसे किया जाता है, ये सभी टॉपिक आपके लिए इम्पॉर्टेंट है। बाकी इसकी जो है आपको इसका मॉडल पेपर यदि आप कहेंगे तो मैं, आ, इसका मॉडल पेपर बना दूंगा। यदि आप उस मॉडल पेपर को अच्छे से जो मैं आपको दूंगा क्वेश्चन आप पढ़ लेते हैं तो आपके 30 से 35 नंबर कहीं पर भी जाने वाले नहीं। तो जिनको भी इसका मॉडल पेपर का वीडियो चाहिए आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं। बेहतरीन आपको मॉडल पेपर यहाँ पर पूरी एक्यूरेसी के साथ यहाँ पर प्रोवाइड कराया जाएगा, जिसके थ्रू आप अपना जो है सेमेस्टर एग्जाम अच्छे थ-, अंक से यहाँ पर प्राप्त पास कर सकते हैं। तो फिलहाल आज की इस वीडियो में यहीं तक। इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी। टेलीग्राम की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। तो थैंक यू आप सभी का वीडियो को कंप्लीट वॉच करने के लिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।